दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा द गाइड. ये एक बहुत ही फेमस नोवेल है जिसको लिखा है R. K. Narayan ने। ये कहानी है राजू नाम के एक लड़के की। राजू जो अपनी कहानी खुद बयां करता है। इसका जन्म हुआ था मालगुड़ी नाम के एक गांव में, एक शॉपकीपर के घर में। जिस वक्त ये बड़ा हो रहा था उस वक्त इंडिया में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस आ रहे थे। सबसे बड़ा चेंज ये था कि इंडिया में रेलवे बन रही थी, इंडिया में रेलवे लाइन डेवलप हो रही थी और इसके गांव मालगुड़ी से होती हुई वो लाइन जा रही थी। और ये चीज रिप्रेजेंट करती थी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन अपनी जोर पकड़ चुका था। उस वक्त मॉडर्नाइजेशन आ रहा था और इसी रेलवे लाइन ने इसकी और इसकी फैमिली की जिंदगी हमेशा के लिए चेंज करके रख दी, क्योंकि इसके फादर को वहीं रेलवे स्टेशन पर अपनी एक शॉप डालने का मौका मिला। लेकिन फैमिली की किस्मत थोड़ी खराब थी। राजू के फादर की अचानक से डेथ हो गई। तो रेलवे स्टेशन पर अब जो शॉप खुली थी उसको संभालने का सारा जिम्मा आ गया राजू के सर। लेकिन राजू का इस चीज में कोई खास दिल लगता नहीं था। वो ज्यादा टाइम तक एक शॉपकीपर नहीं रह सका। मालगुड़ी में जो भी विजिटर्स आते थे बाहर से, उसने क्या किया, उनको रेलवे स्टेशन से ले जाकर मालगुड़ी की अलग-अलग जगहों को दिखाना शुरू कर दिया। कहने का मतलब वो एक गाइड बन चुका था। वो विजिटर्स को अलग-अलग टाइप की कहानियां सुनाता था। वो एक अच्छा गाइड तो था, लेकिन अच्छा शॉपकीपर नहीं था। उसके कस्टमर्स उससे और उसकी कहानियों से बड़ा इंप्रेस होते थे और ऐसे ही उसकी रेपुटेशन एज अ गाइड इतनी फेमस होती चली गई कि अब वो चारों तरफ रेलवे राजू के नाम से फेमस हो गया। सब लोग उसे रेलवे राजू के नाम से जानने लगे। अब एक दिन एक विजिटर इसके पास में आता है, एक कस्टमर इसका, जिसका नाम था मार्को, मार्को पोलो। एक सीरियस टाइप का पढ़ा लिखा कस्टमर था। वो इंडिया की एंशिएंट सिविलाइजेशन को पढ़ने के लिए आया था, मालगुड़ी रिसर्च करने के लिए आया था। वो यहाँ की केव पेंटिंग्स देखने आया था, यहाँ पे मंदिरों पे जो आर्किटेक्चर था उसको देखने आया था और उसने अपना गाइड चुना राजू को। राजू जो यहाँ के बारे में काफ़ी कुछ जानता था, यहाँ की साइट्स के बारे में जानता था और अच्छे से एज ए टूरिस्ट गाइड वो उसको गाइड कर सकता था। लेकिन राजू को ये आदमी कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया। अब इसकी वजह क्या थी? सबसे पहला तो ये आदमी थोड़ा घमंडी था और दूसरा सब चीज़ों पर अपना कंट्रोल चाहता था। लेकिन हमारे राजू ने इस आदमी का साथ नहीं छोड़ा। इसकी वजह थी कि उसी वक्त राजू की मुलाकात होती है उस मार्को की यंग ब्यूटीफुल वाइफ रोजी से। जब मार्को यहां पर आया, उसी के थोड़े समय बाद में वो भी इसी टाउन में आ गई। राजू तो जैसे उस औरत को देखते ही दीवाना सा हो गया। भले ही उस औरत का नाम एक फॉरेन नाम पे था, मतलब बाहर की औरत का नाम था, लेकिन वो एक इंडियन थी और वो बहुत ही अच्छा इंडियन क्लासिकल डांस भी जानती थी। जब उसने रोजी को डांस करते हुए देखा तो उसने रियलाइज किया कि ये एक ग्रेटेस्ट डांसर है।
जो उसने आज तक देखी। अब रोजी के और करीब जाने के लिए राजू उसकी और उसके हस्बैंड की बेमतलब की केयर करने लगा। जब ये इन दोनों के ज़्यादा करीब हो गया तो इसे समझ में आ गया कि इन दोनों की लव लाइफ में, हस्बैंड वाइफ की लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, कुछ तो प्रॉब्लम है, क्योंकि बात बात पर दोनों में झगड़े हुआ करते थे। राजू इनके साथ अलग अलग जगहों पर अलग अलग लोकेशंस पे जाया करता था और एक दिन जब ये इनके साथ में गया तब इसको मालूम पड़ा रोजी से कि रोजी अपने हस्बैंड से इस शादीशुदा लाइफ में डिससेटिस्फाइड है। और सबसे बड़ा रीज़न ये है कि वो अपनी वाइफ को अपने काम के अंदर बिल्कुल भी दखलंदाजी देने नहीं देता। वो कहता है कि मेरे काम से दूर रहो। और वो जो डांस करती है, जो उसकी फैमिली सदियों से करती आई है अब तक, जनरेशन से, उस डांस के आर्ट को वो कुछ नहीं समझता। बस यही डिससेटिस्फेक्शन का फ़ायदा लेकर राजू रोजी से फ्लैटरिंग करना शुरू कर देता है। उसको कॉम्प्लीमेंट करता है, कहता है कि आप जैसा तो कोई डांस ही नहीं कर सकता मैडम। और राजू की इन्हीं चालाकियों के साथ साथ रोजी और राजू का अफेयर शुरू हो जाता है behind the back of Marco, Marco की पीठ पीछे। रोजी को बड़ा पसंद आया कि राजू ने उसकी तारीफ की। वो ये बात अपने हस्बैंड से जाकर बोलती है। वो कहती है अपने हस्बैंड को कि मैं क्लासिकल डांस में अपना करियर बनाना चाहती हूँ, लेकिन मार्को मना कर देता है। यही एक्सपेक्टेड था उससे। ये सुनकर उसे गुस्सा आता है और इसी गुस्से में अनजाने में वो कह जाती है कि उसका राजू के साथ अफेयर चल रहा है। वो आदमी जो उसकी हमेशा तारीफ करता रहता है, हमेशा उसके टैलेंट की तारीफ करता है जो उसके हस्बैंड को करनी चाहिए, और इसी वजह से दोनों हस्बैंड वाइफ में लड़ाई हो जाती है। इस बीच में जब राजू मार्को और रोजी से मिलने आता है पीक हाउस पर, तो वहां पर ना तो रोजी ना ही मार्को बताते हैं कि उनके बीच में अभी क्या हुआ है, किस बात पे उनकी लड़ाई है। बस रोजी ने राजू से सिर्फ इतना कहा कि हमें अकेला छोड़ दो। राजू क्या करता, राजू वापस मालगुड़ी आ गया। वहां पर उसे रोजी की याद सता रही थी। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि ये टूरिस्ट गाइड का काम तो करता है, लेकिन उससे कुछ खास अर्निंग नहीं है। अर्निंग इसकी थी रेलवे स्टेशन की दुकान से, वो इसको संभालनी थी जो ये संभाल नहीं रहा था, और इसी वजह से इसको पैसे की तंगी होने लगी। अब एक दिन कुछ हफ्तों के बाद में राजू के घर आ जाती है रोजी अपना सामान लेकर इसके घर के सामने। अब इसके घर में इसके साथ में इसकी माँ रहती थी जो एक ट्रेडिशनल वुमेन थी। वो बड़ी सरप्राइज हो जाती है देखकर कि एक जवान औरत इसके साथ में। शुरू शुरू में तो उस ओल्ड लेडी को यानी इसकी माँ को कोई प्रॉब्लम नहीं होती उस औरत को देख के, लेकिन आप ये सोचोगे कि रोजी यहाँ पर आई क्यों है। रोजी राजू से बोलती है कि उसके हस्बैंड मार्को ने उसे छोड़ दिया। राजू बड़ा थ्रिल्ड फील करता है रोजी को अपने घर में देखकर, क्योंकि रोजी से काफी टाइम से मुलाकात नहीं हुई थी। वो अब भी उसके डांस का दीवाना था, उसके डांस की तारीफ करता था। इनफैक्ट रोजी उसी के घर में रहकर अपने डांस की प्रैक्टिस किया करती थी।
लेकिन इसके घर में प्रॉब्लम तब शुरू हो गई जब इसकी माँ को पता चला कि रोजी एक मैरिड वुमन है और अपने हस्बैंड को छोड़कर आई है। ऐसी अफवाहें मार्केट में उड़ रही है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये रोजी एक डांसर फैमिली से है, यानी ये बिलोंग करती है एक लोअर कास्ट से। और राजू इस वक्त कुछ कमाता तो है नहीं, वो रेलवे पर जो इसकी दुकान है वो कोई और ही संभाल रहा है। रेलवे शॉप पर जो भी सामान आ रहा है, कितना सामान आ रहा है, कुछ भी हिसाब किताब इसके पास है नहीं। एक सेठ जो इसको होलसेल में सामान देता था रेलवे शॉप के लिए, वो राजू से पैसे मांगने लगा। वो उसको कोर्ट तक घसीट के ले गया कि अपने पुराने कर्जे वापस करो। राजू को कुछ पता नहीं था कि उसकी रेलवे शॉप पर चल क्या रहा है। वो वापस गया अपनी रेलवे शॉप पर, तो उसने देखा कि उसका बिजनेस तो जिसको संभालने के लिए दे रखा था उसने लॉस में पहुंचा दिया है पूरा। और क्या इतनी प्रॉब्लम्स कम थी कि इसके अंकल भी इसके पास में आ गए, यानी इसके मामा जी, इसकी माँ के भाई। वो आते हैं घर में और बोलते हैं, राजू तू इस औरत को छोड़ेगा या नहीं? ये औरत यानी रोजी अभी की अभी इस घर से बाहर जानी चाहिए। लेकिन राजू पे तो उसकी दीवानगी थी। राजू ने अपनी माँ की साइड लेने की बजाय रोजी की साइड ली और उसके रिस्पॉन्स में इसकी माँ ने ये घर छोड़ दिया। वो अपना सामान उठाती है और अपने भाई के साथ ये घर से चली जाती है। रोजी को बेचारी को पता नहीं था कि राजू की जिंदगी में कितनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स चल रही है। वो अब भी घर के अंदर रहकर अपनी डांस की प्रैक्टिस करती रहती थी, चाहे बाहर, घर के बाहर कितनी भी अफवाहें उड़े, कितनी भी बातें बने, राजू भी इसे एनकरेज करता रहता था। और एक दिन रोजी ने कहा कि मैं रेडी हूं, मैं इतनी प्रैक्टिस कर चुकी हूं कि अब पब्लिकली स्टेज पर लोगों के सामने परफॉर्म कर सकूं। और राजू भी रेडी था उसको स्टेज पर सबके सामने लाने के लिए। उसने स्टेज पर उसको लाने के लिए एक नाम दिया, नालिनी। एक नया नाम, नालिनी। ये नाम उसके पब्लिक डेब्यू के लिए बहुत अच्छा था। पहली बार राजू ने सबके सामने उसकी पब्लिक परफॉर्मेंस करवाई। और दोस्तों आप क्या मानोगे, पहली ही परफॉर्मेंस में रोजी को एक ह्यूज सक्सेस मिली, बहुत बड़ी सक्सेस मिली। जो भी पैसा कमाया था उसका सारा क्रेडिट किसको गया? सारी की सारी फेम मिली नालिनी को और पैसा मिला राजू को। और वो बन गया एक नई डांस आर्टिस्ट नालिनी का मैनेजर। नालिनी अब इतनी फेमस हो चुकी थी कि उसको जगह जगह से ऑफर आने लगे थे। नालिनी के डांसिंग आर्ट ने उसको एक, एक गाइड से एक बहुत पैसे वाला आदमी, एक इन्फ्लुएंसर में बदल दिया था। धीरे धीरे ऐसे ही करते करते राजू और रोजी एक बड़े से लग्जरियस हाउस में मूव कर गए। वहां राजू मीटिंग करता था बड़े बड़े पॉलिटिशियंस से, बैंकर्स से, रिच मर्चेंट से, बड़े बड़े व्यापारियों से। और नालिनी से एक बार मिलने के लिए उन्हें राजू से तो मिलना ही होता था, मतलब राजू से मिलकर ही जाना होता था। अब धीरे धीरे जब नालिनी की फेम बढ़ती चली जा रही थी तो लोगों से मिलना जुलना भी होता था, लोगों से दोस्ती भी बन रही थी। तो राजू को इस चीज़ को देखकर जेलेसी होती थी कि उसके इतने फ्रेंड्स नहीं हो सकते, तुम्हें इतने फ्रेंड्स नहीं रखने चाहिए। धीरे धीरे उसने उसके फ्रेंड्स की लिमिट्स कम कर दी, यानी कि उसने कुछ चुनिंदा फ्रेंड्स बनाए और लिमिटेड टाइम दिया कि इतने टाइम तक इतने आदमियों से मिले हो। राजू को यह ख्याल नहीं था जो वो कर रहा था इससे कितना ज़्यादा डिससेटिस्फैक्शन डिससेटिस्फैक्शन रोजी के अंदर डेवलप हो रहा था। और एक दिन राजू को रिसीव होता है एक अनएक्सपेक्टेड पार्सल मेल के थ्रू, जो भेजा था उसके हस्बैंड मार्को ने, यानी रोजी के हस्बैंड मार्को ने। उसके अंदर एक बुक थी, वो बुक इसके हस्बैंड की थी, मार्को की। मार्को ने जो रिसर्च की थी केव्स पे, पेंटिंग्स पे, जो मालगुड़ी के अंदर, उस पर एक बुक पब्लिश करवाई थी। राजू ने वो बुक रोजी से हाइड कर दी, छुपा दी। लेकिन कब तक छुपा सकता था? रोजी ने अपने हस्बैंड मार्को के बारे में एक मैगजीन में पढ़ लिया कि उसने एक बुक पब्लिश करवाई है। वो बहुत एक्साइटेड हो गई, लेकिन उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया जब उसे पता चला कि मार्को ने, उसके हस्बैंड ने उसको एक बुक भेजी थी और राजू ने उस बुक को उससे छुपाए रखा। राजू को इस बात से बहुत जेलसी हुई कि जिस हस्बैंड ने इसको छोड़ दिया था, जिस हस्बैंड ने इसकी परवाह नहीं की, मैंने इसके टैलेंट को पूरी दुनिया को दिखाया, आज भी ये उसकी साइड ले रही है। राजू ने एक लेटर भी छुपा के रखा था जो उसके हस्बैंड मार्को की तरफ से आया था। इसको बताया नहीं था कि मार्को के लॉयर ने उसको एक लेटर भेजा था। जब वो बुक भेजी थी उसके जस्ट बाद में एक लेटर भी आया था। लेटर कुछ ज्वेलरी के बारे में था जो, जो मार्को रोजी को देना चाहता था, लेकिन वो लेटर रोजी को देने की बजाय राजू ने उस लेटर पर खुद के फर्जी साइन कर दिए। किसके फर्जी साइन कर दिए? रोजी के फर्जी साइन कर दिए, ताकि वो ज्वेलरी का जो बॉक्स रोजी को मिलने वाला था मार्को की तरफ से, वो खुद उसे पाले, रोजी को पता भी नहीं चले। लेकिन लॉयर्स का भेजा हुआ लेटर था जी, इतनी आसानी से छुपने वाला थोड़ी था। फर्जी साइन छुपते हैं क्या? राजू को पकड़ लिया गया और एक्सपोज कर दिया गया पुलिस के सामने। पुलिस सुपरिटेंडेंट ने क्या किया, एक वारंट निकाला राजू को अरेस्ट करने का और उसे पुलिस के द्वारा फोर्स किया गया रोजी के सामने सब कुछ सच सच बताने के लिए। रोजी जो अब लगातार डांस करते करते थक चुकी थी, लेकिन फिर भी वो राजू के लिए डांस करती थी, उसे ये बात जब पता चली तो वो अंदर से टूट सी गई। राजू जिसके पास इतना पैसा और इतनी वेल्थ आ चुकी थी, उसे अब भी इस पैसे की लालच थी। और आप कितना भी पैसा कमा लो, लेकिन आप पर जब ऐसा इल्जाम लगता है तो सब कुछ तबाह हो जाता है। राजू के साथ भी ऐसा हुआ। लॉयर्स उसे बचा नहीं सके ऐसे फ्रॉड करने पर। उसे दो साल की सजा सुनाई गई। और राजू जब जेल में गया तो हर न्यूज़पेपर, हर अखबार में उसकी तस्वीर थी। राजू कभी रोजी से दोबारा नहीं मिल पाया और दो साल उसने जेल में काटे। फिर उसके बाद जब वो जेल से बाहर आया तो वो जाकर एक नदी के किनारे, एक छोटे से गांव में एक नदी के किनारे जाकर बैठ गया।
वहाँ पर एक इसको अनजान आदमी मिला। वो इसकी तरफ़ देख रहा था, बहुत अजीब ढंग से देख रहा था। उस आदमी का नाम था वेलन। उस आदमी ने इससे कहा कि मेरी सौतेली बहन के साथ में मेरी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है, मैं अपनी बहन की शादी करना चाहता हूँ किसी आदमी से और वो मान नहीं रही है। वेलन पता नहीं क्यों इस राजू को कुछ समझ रहा था। उसने पता नहीं बेमतलब में इसको रिस्पेक्ट करना शुरू कर दिया, जैसे ये कोई बाबा हो जिसको ये अपना दुखड़ा गा गा कर सुना रहा था। राजू ने सोचा कि इसकी हेल्प कर देते हैं। वेलन अपनी बहन को इसके पास में लेकर आया, राजू के पास, और राजू के समझाने पर आप मानोगे नहीं, इसकी बहन मान गई रिश्ते के लिए। और फिर इसकी पॉपुलैरिटी जो बढ़ी राजू की, वेलन ने चारों तरफ फैलाना शुरू कर दिया कि ये एक आदमी है जिसके पास में कुछ पावर्स हैं, ये एक होली मैन है, एक स्पिरिचुअल गाइड यानी एक बाबा है। और गांव के लोग, यहां वहां के लोग उसकी बेमतलब में रिस्पेक्ट करने लगे, उसके लिए खाना लाने लगे, उसके लिए डेली चीज़ें जो चाहिए होती है वो लाने लगे। कुल मिलाकर इसकी फ्री नरिशमेंट होने लगी। और इसने भी फैसला कर लिया कि ये वही रोल प्ले करेगा जो ये गांव वाले चाहते हैं कि ये वो बने। इसने अपनी बड़ी बड़ी दाढ़ी उगाना शुरू कर दी और वहीं पर गांव की नदी के पास में जो मंदिर बना हुआ था वहां पर ये रहने लगा। धीरे धीरे ये फेमस होने लगा गांव वालों के बीच में, और लोग इसे सुनने के लिए घंटों इसके पास बैठे रहते थे। ये अलग-अलग टॉपिक्स पर बातें करता था। वो इन सब लोगों के बीच में भी एक धोखेबाज की तरह फील कर रहा था कि अब भी वो एक धोखेबाज वाली हरकतें कर रहा है, क्योंकि आखिर वो एक बाबा तो था नहीं ना। लेकिन जिस तरह की अच्छी लाइफ इसको यहाँ पर मिल रही थी वो कहीं और कहाँ मिलती। लेकिन यहाँ पर एक नई प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। प्रॉब्लम ये कि इस गांव में सूखा पड़ता है और इस तरह से सूखा पड़ने के कारण गाय, बैल, बकरियां सब मरने लगते हैं और इसी कारण आपस में लोग झगड़ने लगते हैं। लोगों को इसी तरह से झगड़ता देखकर राजू कहता है एक पागल आदमी को कि लोगों से कहो कि झगड़ना बंद करें, अगर लोग झगड़ते रहेंगे तो मैं खाना नहीं खाऊंगा। लेकिन वो पागल आदमी इस बात को गलत तरीके से लेता है। वो जाकर लोगों को ऐसे बोलता है कि महात्मा जी फास्ट रखेंगे ताकि बारिश हो। लोगों को राजू में एक उम्मीद दिखती है। वो दौड़कर उसके पास में आते हैं। वो ये चीज़ देखकर बड़ा शॉक्ड हो जाता है कि उसकी बात का कैसे मतलब निकाला गया है। लेकिन अब वो प्रॉब्लम में फंस गया था। अब वो ये फास्ट छोड़ भी नहीं सकता था। लोगों ने उसे महात्मा जो मान रखा है। और ऐसा करते वक्त वो वेलन को अपनी सारी कहानी बताने लगता है, अपनी पूरी स्टोरी, नालिनी की स्टोरी, कैसे वो टूरिस्ट गाइड था, कैसे माँ छूट गई, कैसे घर छूट गया, कैसे जेल में रहा, कैसे फ्रॉड किया, सब कुछ कहानी बताता है। लेकिन ये कहानी सुनने के बाद आप सोचोगे कि वेलन के दिल में राजू के लिए इज्जत कम हो गई होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो अब भी राजू को एक महात्मा की तरह देखता है। राजू सोचता है ये क्या है, कैसे लोग हैं ये लोग।
राजू सोचता है कि अभी तक तो जो कुछ भी हुआ वो इसकी मर्जी के बिना था, लेकिन अब ये फास्ट करेगा, फास्ट करेगा यहाँ के लोगों के लिए ताकि बारिश हो। आखिर जिंदगी में एक बार ये अच्छा काम करने जा रहा था। और यहीं पर शुरू होती है राजू की लाइफ की एक आध्यात्मिक कहानी। राजू का ये व्रत दो हफ्ते तक चलता है और तब तक आसपास के एरिया में ये बात बड़ी फेमस हो जाती है, कोई स्वामी जी हैं जो व्रत कर रहे हैं। टीवी चैनल्स में दिखाया जाता है, अखबारों में दिखाया जाता है, चारों तरफ ये दिखाया जाता है कोई संत व्रत कर रहा है बारिश के लिए। और राजू यूं ही बैठा रहता है बस उम्मीद में, आस में कि बारिश होगी। दो हफ्ते तक ये व्रत चलता है और इस व्रत के आखिरी दिन राजू अब बहुत वीक हो चुका होता है। वो नदी में जब पूजा करने के लिए जाता है, जैसे वो रोज जाता है, वहीं पर बेहोश होकर गिर पड़ता है। बहुत कमज़ोर हो चुका था। वेलन उसके पास में आता है तो वो बोलता है, मुझे लग रहा है पहाड़ी पर बारिश होगी। और इसी के साथ यहीं पर ये कहानी खत्म होती है दोस्तों। बहुत ही कंफ्यूजिंग एंडिंग है। R. K. Narayan ने इसी तरह से इस स्टोरी को लिखा है, इसी तरह से इसकी एंडिंग को लिखा है और इसके बाद कुछ क्लियर नहीं है। रीडर्स की इमेजिनेशन पर छोड़ दिया वो क्या सोचते हैं कहानी के बारे में कि कहानी में आगे क्या हुआ होगा। ये बात बिल्कुल क्लियर नहीं है कि बारिश हुई या नहीं हुई, क्या राजू मर गया, आगे क्या हुआ, कुछ भी क्लियर नहीं है। और यहीं पर ये नोवेल खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।